जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका BK Allrounder चैनल पर। दोस्तों, आज के स्वास्थ्य वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं फंगल इन्फेक्शन में इस्तेमाल होने वाला कैप्सूल कैंडीफोर्स 200 mg। दोस्तों, इसका जो साल्ट होता है वो इट्रेकोनाजोल होता है और manufactured in India by Mankind Pharma Limited company द्वारा इसको बनाया जाता है। और इसका एमआरपी जो है एक सौ तिरपन रुपये है सात कैप्सूल्स का। जी हाँ, एक सौ तिरपन रुपये पर सेवन कैप्सूल्स का रेट होता है। इसका दोस्तों एक कैप्सूल हंड्रेड एम जी भी आता है, Candiforce 100 mg भी आता है, उसे भी मैनकाइंड कंपनी बनाती है और उसका इस्तेमाल सुबह शाम किया जाता है, एक कैप्सूल सुबह एक कैप्सूल शाम को। और ये जो Candiforce 200 mg है जिसके बारे में मैं आज आपको जानकारी दे रहा हूँ, इसका प्रतिदिन एक कैप्सूल खाया जाता है। जी हाँ, डेली कैप्सूल एक खाना होता है। और आपके कोई भी त्वचा रोग हो, फंगल इन्फेक्शन हो, दाद, खाज, खुजली, फोड़े, फुंसी, मुहासे, खून में गंदगी, ये सभी समस्याएं आपकी बिल्कुल ही इस कैप्सूल को खाने से सही हो जाएंगी। और कैप्सूल कितने खाने हैं, कितने दिन तक खाने हैं, ये बात जो है आप जो है आपकी जैसी समस्या आप डॉक्टर को दिखाकर ही, डॉक्टर के अनुसार ही इस दवाई का इस्तेमाल करें। आपको डॉक्टर बताएंगे कि आपको कितने दिन तक कैप्सूल खाने हैं, पंद्रह दिन, एक महीने, डेढ़ महीने या दो महीने, जैसी भी आपकी समस्या होगी वैसा ही कोर्स चलेगा। और पर डे एक कैप्सूल खाते रहना है आपको, और कितने दिन तक खाना है ये डॉक्टर बताएंगे आपको। और दोस्तों ये बहुत ही रामबाण, बहुत ही बिल्कुल आखिरी दवाई होती है अगर कहा जाए तो। दाद, खाज, खुजली, अकौता, छांजन, मतलब जो भी त्वचा रोग होते हैं उनके लिए बिल्कुल ही ये रामबाण दवाई होती है। बहुत ही बढ़िया कैप्सूल्स होता है ये और थोड़ा महंगा होता है। एक सौ तिरपन रुपये के सात कैप्सूल्स होते हैं। सात की पैकिंग अब इसकी मार्केट में उपलब्ध है, सात की ही आती है। तो दोस्तों इसके अलावा यदि आपका नाखून, बहुत से लोगों के नाखून में दिक्कत हो जाती है, नाखून टूटने लगते हैं, नाखून टेढ़े मेढ़े होते हैं या टेढ़े मेढ़े निकलते हैं या नाखून खुरदुरे हो जाते हैं, तो जिन लोगों के नाखून सही नहीं निकल रहे हैं, उल्टे टेढ़े निकल रहे हैं या खुरदुरे निकल रहे हैं या टूटते रहते हैं या उबड़ खाबड़ हैं, ऊंचा खाली हैं, तो उन लोगों के लिए भी ये बहुत ही अच्छा कैप्सूल साबित होता है। उनको भी करीब एक महीने तक ये कैप्सूल खा लेना चाहिए। एक कैप्सूल प्रतिदिन दो सौ एम जी Candiforce.
उनके जो नाखून हैं बिल्कुल ही सही हो जाएंगे, बिल्कुल ही सही निकलने लगेंगे। नाखूनों की कोई भी समस्या हो दोस्तों और त्वचा रोग कैसा भी हो, कोई भी हो, कितना भी पुराना हो, उसके लिए इट्राकोनाजोल 200 सौ एम जी Candiforce capsule जो होता है मैनकाइंड का, ये बहुत ही रामबाण काम करता है, बहुत ही अच्छा काम करता है। बस एक चीज़ का ध्यान रखें दोस्तों, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि यदि आप इसका इस्तेमाल ज़्यादा दिनों तक करते हैं और यदि ये आपको थोड़ा दिक्कत करता है तो बस यही दिक्कत करेगा कि आपका सिर दर्द हो सकता है, आपके पेट में एसिडिटी हो सकती है, जलन हो सकती है। और एक चीज़ का ध्यान रखें दोस्तों, जो लोग बीपी के पेशेंट हैं, जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की दिक्कत है, वो लोग इस कैप्सूल का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। जी हाँ दोस्तों, ये हाई ब्लड प्रेशर पेशेंट जो होते हैं उनके लिए नुकसानदायक होता है, उनको नुकसान करेगा, उनको इस कैप्सूल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। और इसके अलावा जो महिलाएं गर्भवती हैं उनको भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल नहीं करना है, वो भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। और जो महिलाएं स्तनपान कराती हैं, जो महिलाएं अपने बच्चे को दूध पिला रही हैं, वो महिलाएं भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि उनके लिए यह नुकसानदायक साबित हो सकता है। और बाकी लोग जिनको दाद खाज खुजली या कोई भी त्वचा रोग की समस्या है, वो लोग आराम से इसका इस्तेमाल करें। 200 सौ एम जी कैप्सूल एक रोज़ खाना है 12 साल से ऊपर वालों के लिए। 200 सौ एम जी एक कैप्सूल पर डे। आपका दाद खाज खुजली जो भी ये समस्याएं हैं आपकी त्वचा रोग कोई भी हो, कैसा भी हो, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों हमारी जानकारी पसंद आई होगी। और दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आने वाले हर नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। मिलेंगे फिर किसी दिन, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।